Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग सीडीपी का पेपर फर्स्ट जो 4 फरवरी 2023 को हुआ था उसको हम लोग सॉल्व करेंगे। और जितने भी सीडीपी के पेपर या फिर ईवीएस के पेपर हुए हैं सभी प्रीवियस ईयर की प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल में मिल जाएगी, आप लोग देख सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया गया है। पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है यहाँ पे, विकास के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। बच्चे विभिन्न दरों पर विकसित होते हैं, बिल्कुल सही दिया गया है यहाँ पे। विकास अपेक्षाकृत क्रमिक होता है, ये भी बिल्कुल सही दिया गया है। विकास अपेक्षाकृत क्या होता है, क्रमिक होता है। उसके बाद अनुवांशिकता विकास का एकमात्र कारण है, विकास निरंतर रूप से होता है। तो यहाँ पे बिल्कुल सी ऑप्शन बिल्कुल गलत दिया गया है कि अनुवांशिकता विकास का एकमात्र कारण है, जबकि विकास में बच्चे का जो है समाज, बच्चे का पर्यावरण, बच्चे की जो है घर की परिस्थिति, अनुवांशिकता, कई कारक जो है बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। और इसमें क्या पूछा गया नहीं है, तो सी वाला ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे गलत दिया गया है। अनुवांशिकता विकास का एकमात्र कारण नहीं है, तो यही क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया सेकंड नंबर क्वेश्चन, मानवीय क्षमताएं जैसे कि बुद्धि समस्या समाधान और समालोचनात्मक चिंतन का सापेक्ष रूप से विकास के किस क्षेत्र के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। अब यहाँ पे आपसे पूछा गया कि बुद्धि समस्या समाधान और समालोचनात्मक चिंतन का अध्ययन विकास के किस क्षेत्र के अंतर्गत किया जाता है। इसका आंसर हो जाएगा संज्ञानात्मक क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र? संज्ञानात्मक क्षेत्र। अगला क्वेश्चन आपसे थ्री नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बच्चे केवल औपचारिक स्कूली शिक्षा द्वारा ही कौशल मूल रीतियाँ ग्रहण करते हैं। बिल्कुल ही गलत कथन दिया गया है कि बच्चे केवल औपचारिक स्कूली शिक्षा द्वारा ही कौशल नहीं ग्रहण करते, बच्चे जो है अनेक तरीके से सीखते हैं, अनेक अनेक अनुभवों द्वारा सीखते हैं। तो ये ऑप्शन बिल्कुल गलत दिया गया है। उसके बाद बच्चों का समाजीकरण एक सरल व रेखीय प्रक्रिया है, तो यहाँ पे ये भी ऑप्शन बिल्कुल ही गलत दिया गया है कि बच्चों का समाजीकरण जो है सरल व रेखीय प्रक्रिया नहीं है। अब इसके अनुसार ऑप्शन दिए गए हैं आपको, तो दोनों ही गलत ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसके अनुसार कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। अब यहाँ पे इस क्वेश्चन के अनुसार डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि ए और आर दोनों ही गलत दिए गए हैं। उसके बाद फोर्थ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, जीन पियाजे के अनुसार व्यक्ति किस अवस्था को प्राप्त करने के लिए समाधान की निरंतर खोज करने में लगा रहता है। इसका आंसर हो जाएगा कि जीन पियाजे के अनुसार व्यक्ति किस अवस्था को प्राप्त करने के लिए समाधान की निरंतर खोज करने में लगा रहता है। इसका आंसर हो जाएगा संतुलन के लिए। किसके लिए? संतुलन के लिए।
उसके बाद फाइव नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, परिकल्पनात्मक निगमनात्मक तर्क किस चरण की विशिष्ट विशेषताएं हैं? इसका आंसर हो जाएगा जो परिकल्पनात्मक और जो निगमनात्मक तर्क की विशेषताएं होती हैं यह विकसित होती हैं बच्चे के अमूर्त अवस्था के दौरान, जो अनौपचारिक अवस्था होती है उसके दौरान ये क्वालिटी डेवलप होती है बच्चे में, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। और इसकी एज होती है ग्यारह से पंद्रह वर्ष या फिर इससे अधिक। उसके बाद सिक्स नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था में बच्चे अनैच्छिक या फिर सहज क्रियाओं से ऐच्छिक क्रियाओं की ओर बढ़ना आरंभ करते हैं? इसका आंसर हो जाएगा ये क्वालिटी बच्चों में होती है संवेदी गत्यात्मक अवस्था के दौरान। यहाँ पे ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, हिंज दुविधा को सुनने के बाद आठ वर्षीय गुरप्रीत कहता है कि हिंज को पैसा चुरा लेना चाहिए क्योंकि उसे इसकी ज़रूरत है। नैतिक तर्क के किस स्तर पर बच्चे सही और गलत का फैसला व्यक्तिगत ज़रूरतों और चाहतों के आधार पर करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा यांत्रिक सापेक्षिक अभिमुखता के दौरान। किसके दौरान? यांत्रिक सापेक्षिक अभिमुखता के दौरान। उसके बाद एट नंबर क्वेश्चन पूछा गया आपसे, लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत को किस तरह का सिद्धांत माना गया है? इसका आंसर हो जाएगा लेव वाइगोत्स्की का जो सिद्धांत था उसको माना गया है सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, सोशल कल्चरल सिद्धांत माना गया है। और अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चों में संज्ञानात्मक प्रक्रिया को किसके माध्यम से सुगमता सुगमता दी जाती है, मतलब किसके माध्यम से आसान बनाया जा सकता है? इसका आंसर हो जाएगा भाषा के माध्यम से। किसके माध्यम से? भाषा के माध्यम से बच्चों में संज्ञानात्मक विकास को आसान बनाया जाता है, ये कहा था लेव वाइगोत्स्की ने। उसके बाद टेन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, शिक्षा को बाल केंद्रित बनाने के लिए निम्न में से क्या बदलाव जरूरी है? इसका आंसर हो जाएगा कंठस्थ स्मरण से क्रिया आधारित अधिगम की ओर। क्या कि बच्चे जो रटने की प्रक्रिया है उसको कम कराया जाए और प्रैक्टिकल रूप से शिक्षा दी जाए बच्चों को, तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया है, हावर्ड गार्डनर के बुद्धि के बारे में विचारों के अनुसार हावर्ड गार्डनर ने बुद्धि के बारे में क्या बताया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन हमारा, हर व्यक्ति अपने आप में विभिन्न प्रकार की बुद्धियों के विविध स्तर निहित करता है। यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, एक अध्यापिका को विद्यार्थियों को किसी समस्या पर कार्य करते समय अपने विचारों के मौखिकीकरण के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। ये बिल्कुल सही ऑप्शन दिया गया यहाँ पे।
और उसके बाद यहाँ पे कारण दिया गया है, निजी वाक बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सुसाधित करता है। तो ये भी बिल्कुल करेक्ट दिया गया कि वाइगोत्स्की ने क्या कहा था कि निजी वाक का मतलब होता है खुद से बातचीत करना। वाइगोत्स्की ने क्या कहा था कि बच्चे क्या है अपने में अपने में जो खुद से बात करते हैं तो उनसे क्या होता है, उसमें संज्ञानात्मक विकास को बढ़ावा मिलता है। तो ये भी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही दिया गया है। यहाँ पे जो कथन ए है और कारण आर है, ये दोनों सही दिए गए हैं। अब इस क्वेश्चन के अनुसार पूछा गया आपसे कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है एक ही सही व्याख्या करता है, तो इसमें से ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, एक अध्यापिका प्रचलित समादर संबंधी और रूढ़िबद्धताओं को कैसे प्रभावहीन बना सकती है? यह सुनिश्चित करके कि खेल सत्र में लड़कियां सिर्फ बैडमिंटन खेलें और लड़के सिर्फ फुटबॉल। तो ये ऑप्शन बिल्कुल ही गलत दिया गया है, क्योंकि ये तो रूढ़िबद्धताओं को बढ़ावा देगा अगर ऐसा करेगा शिक्षक। उसके बाद बी नंबर ऑप्शन दिया गया है, यह सुनिश्चित करके कि लड़कियों को अध्यापक के रजिस्टर पर काम करने और उनकी मदद करने के अवसर मिले। ये भी बिल्कुल गलत दिया गया है कि लड़कियों को अध्यापक रजिस्टर पर काम करने उनकी मदद करने के अवसर मिले। फर्नीचर इधर से उधर रखवाने में केवल लड़कों की सहायता करना, ये भी क्या है, रूढ़िबद्धता को बढ़ावा देगा कि लड़कियां जो है ये काम नहीं कर सकती, लड़के ही केवल कर सकते हैं। उसके बाद डी नंबर ऑप्शन दिया गया है, सभी जेंडरों को संगीत, नृत्य व पाक कला प्रतियोगिताओं में भाग लेने के लिए कहना। ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या कि पूछा गया कि रूढ़िबद्धताओं को कौन से ऑप्शन के द्वारा बढ़ावा नहीं मिलेगा, तो यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि सभी को मौका देना चाहिए सभी कार्य करने के लिए, लड़के हों या फिर लड़कियां हों, किसी में भेदभाव नहीं करना चाहिए। अब अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण है कि निम्नलिखित हेतु प्रचुर अवसर प्रदान किए जाएं। विषय वस्तु का कंठस्थीकरण कराया जाना चाहिए, बिल्कुल ही गलत दिया गया है। समालोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देने का मतलब कंठस्थीकरण जहाँ भी आ जाए वो ऑप्शन हमेशा क्या होगा, गलत ही होगा, क्योंकि जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी हमारी है वो रटंत पद्धति को मुक्त करने की बात करती है। यहाँ पे अध्यापिका के निष्क्रिय अनुसरण हेतु, तो ये भी ऑप्शन क्या है बिल्कुल ही गलत दिया गया है, निष्क्रिय वर्ड वैसे भी निगेटिव वर्ड आ जाएगा। उसके बाद अगला पॉइंट है कि विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देने के लिए विविध जानकारियों की पुष्टि करने हेतु प्रचुर अवसर प्रदान किए जाएं और किसी समस्या पर अपसारी चिंतन करने हेतु अवसर प्रदान किए जाएं। तो यहाँ पे थ्री नंबर और फोर्थ नंबर ऑप्शन सही दिए गए हैं, तो इसके अनुसार डी नंबर ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया आपसे, एक संरचनावादी कक्षा में अध्यापिका किस पर अध्यापिका किस पर जोर देती है? एक संरचनावादी कक्षा में अध्यापिका किस पर जोर देती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रचनात्मक मूल्यांकन पर। किस पर जोर देती है? रचनात्मक मूल्यांकन पर जोर देती है। उसके बाद सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, समावेशी शिक्षा के विविध जरियों के निष्कासन पर बल देती है। अब मतलब किसको हटाना चाहिए? तो ये भेदभाव, भेदभाव के विविध जरियों के निष्कासन पर बल देती है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, एक ऐसी कक्षा में जिसमें विविध सामाजिक आर्थिक परिवेशों से विद्यार्थी आते हैं, एक अध्यापकों को क्या करना चाहिए? अब यहाँ पे अलग-अलग पृष्ठभूमि से जब बच्चे आते हैं स्कूल में, तो एक जो शिक्षक को क्या करना चाहिए, इसका आंसर हो जाएगा समावेशी भाषा जैसे कि हमारा विद्यालय हमारी कक्षा का इस्तेमाल करना। यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि बच्चे जो सभी के लिए क्या है, सभी की कक्षा है, सभी का विद्यालय, इससे क्या होगा, बच्चों में सहानुभूति की क्वालिटी डेवलप होगी। उसके बाद एटीन नंबर क्वेश्चन दिया गया है, दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के सफल समावेशन के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए? अवधारणा की व्याख्या के लिए चित्रों का प्रयोग करना चाहिए। ये तो बिल्कुल गलत ही हो जाएगा, जब दृष्टिबाधित कोई है तो चित्र कैसे समझ पाएगा। सभी प्रकार के लिखित सामग्रियों को मौखिक रूप से प्रस्तुत करना चाहिए। विद्यार्थी से बात करते समय हाथों का खूब इस्तेमाल कराना चाहिए। दिखाए जा रहे वीडियो के उपशीर्षक देना चाहिए। तो यहाँ पे सी और डी ऑप्शन बिल्कुल ही गलत हो जाएंगे कि हाथों का खूब इस्तेमाल करना चाहिए या फिर वीडियो के दिखा दिखाने वाले तो सब ऑप्शन गलत हो जाएंगे क्योंकि दृष्टिबाधित वो देख ही नहीं सकता। तो यहाँ पे बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा कि सभी प्रकार की जो लिखित सामग्री है उसको मौखिक रूप से प्रस्तुत करना चाहिए। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, ध्यानाभाव एवं अतिसक्रियता विकार ग्रसित विद्यार्थियों के सफल समावेशन के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए? कोई बच्चा अगर है एडीएचडी से ग्रसित है तो यहाँ पे पूछा गया है कि अध्यापक को क्या करना चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे विद्यार्थी को समय प्रबंधन और संगठनात्मक आदतों के विकास में सहायता करनी चाहिए। अगर कोई ध्यानाभाव एवं अतिसक्रियता विकार से ग्रसित बच्चा है उसके लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए, विद्यार्थियों को समय प्रबंधन और संगठन आदतों के विकास में सहायता प्रदान करनी चाहिए। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, पठन वैकल्प जिसको डिस्लेक्सिया कहते हैं, पठन वैकल्प सापेक्ष रूप में किस क्षेत्र में चुनौती पैदा करता है? इसका आंसर हो जाएगा लिखित विषय सामग्री के बोध में, कॉम्प्रिहेंशन ऑफ रिटन टेक्स्ट, मतलब जो लिखा है उसको समझने में क्या होती है, दिक्कत होती है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, प्रभावशाली और अर्थपूर्ण अधिगम के लिए अध्यापक को किस प्रकार के शिक्षण शास्त्रीय प्रविधियों का इस्तेमाल करना चाहिए? इसका आंसर हो जाएगा अध्यापक को सांस्कृतिक रूप से प्रासंगिक विधियों का प्रयोग करना चाहिए। तो यहाँ पे ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 22 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 अधिगम के कौन से तरीकों पर बल देती है? अनुभवात्मक अधिगम, डिजिटल अधिगम, वैज्ञानिक अधिगम और करके सीखना अधिगम। तो यहाँ पे सभी ऑप्शन सही दिए गए हैं। जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है इन सभी के बारे में बताती है, तो इसके अनुसार हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, अध्यापकों को विद्यार्थियों के अधिगम युक्तियों के अर्जन को सुगम सहज करना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन से तरीके का इस्तेमाल शिक्षार्थियों को अधिक कौशलीभूत बनाने के लिए किया जा सकता है? विद्यार्थियों को चिंतन के औपचारिक तरीकों के अवसर देकर, बिल्कुल ही गलत दिया गया है कि चिंतन के औपचारिक अवसर तरीकों को देकर बच्चों में जो है अधिक कौशल नहीं पैदा किए जा सकते हैं। उसके बाद अगला ऑप्शन दिया गया है, विद्यार्थियों को अवास्तविक उद्देश्य और समय तालिका बनाने में मदद करके। ये भी बिल्कुल गलत दिया गया है कि अवास्तविक उद्देश्य जिसका कुछ उद्देश्य ही नहीं है उसके बारे में बता कि बच्चों में कैसे कौशल विकसित किए जा सकते हैं। उसके बाद सी नंबर ऑप्शन दिया गया है, विद्यार्थियों में स्वयं से प्रश्न करना और स्व आकलन समुन्नत करके। तो ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि विद्यार्थी जो काम है खुद से करें और खुद के बारे में समझें, खुद का आकलन करें। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल हमारा सही हो जाएगा इस क्वेश्चन के अनुसार। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, प्रभावशाली समस्या समाधान कारक होने के लिए अध्यापक को शिक्षार्थियों में किसके इस्तेमाल को करना चाहिए? मतलब क्या शिक्षक को क्या नहीं करना चाहिए? कलन विधि, खोजबीन, साम्यानुमान या फिर अनुक्रिया समुच्चय। यहाँ पे पूछा गया है किसके इस्तेमाल को हतोत्साहित करना चाहिए, मतलब वो करने से मना करना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा अनुक्रिया समुच्चय करने से बच्चों को मना करना चाहिए। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, नल के स्रोतों के बारे में चर्चा करते हुए रानी उत्तर देती है कि नल और फव्वारा पानी के मुख्य स्रोत हैं, उसका उत्तर किसका प्रतिनिधित्व करता है? इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे। अब यहाँ पे पूछा गया कि उसका उत्तर किसका प्रतिनिधित्व करता है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उसकी समझ जो उसके अनुभवों के आधार पर बनी है। कि नल और फव्वारों को क्या बताती है, दोनों ही पानी के मुख्य स्रोत हैं। तो ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि वह अपने अनुभव के आधार पर बता रही है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिसंज्ञानात्मक कौशलों का भाग नहीं है? योजना, पर्यवेक्षण, मूल्यांकन या फिर निष्क्रिय अनुकरण। तो यहाँ पे अधिसंज्ञानात्मक कौशलों का भाग नहीं है, वो है निष्क्रिय अनुकरण। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भावनाओं और संज्ञान के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जानकारी ग्रहण करने के कौशल मनोदशा द्वारा प्रभावित होते हैं। और अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, विद्यार्थियों को अधिगम के प्रति अभिप्रेरित करते रहने के लिए अध्यापक को क्या समुन्नत करना चाहिए? इसका आंसर हो जाएगा, अध्यापक को क्या करना चाहिए? निपुणता उन्मुखी उद्देश्य। क्या करना चाहिए? निपुणता उन्मुखी उद्देश्य करना चाहिए। अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, विद्यालय में बच्चों की सफलता में निम्न में से कौन सा कारक बाधा उत्पन्न करता है? अब यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, लचीली समय सारणी, संरचनात्मक शिक्षा शास्त्र, कठोर पाठ्यचर्या, अधिगम हेतु मूल्यांकन। तो यहाँ पे पूछा गया है आपसे, यहाँ पे पूछा गया है कि विद्यालय में बच्चों की सफलता में कौन सा कारक बाधा उत्पन्न करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कठोर पाठ चर्चा जो है बच्चों के अधिगम में बाधा उत्पन्न करती है। तुम्हारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें से हमारा जो सी ऑप्शन दिया गया है वो क्या है, सही हो जाएगा कि यह क्या है, बच्चों के जो है अधिगम में बाधा उत्पन्न करेगा। अब यहाँ पे थर्टी नंबर और लास्ट नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, किसी अवधारणा को समझाते समय यह महत्वपूर्ण है कि विषय वस्तु का विद्यार्थी के दिन प्रतिदिन के जीवन में जीवन से संबंध बनाया जाए। ये आपको कथन दिया गया है यहाँ पे। कथन क्या है यहाँ पे, किसी अवधारणा को समझाते समय यह महत्वपूर्ण है कि विषय वस्तु का विद्यार्थियों के दिन प्रतिदिन के जीवन से संबंध बनाया जाए। उसके बाद कारण दिया गया है, अधिगम कंठस्थीकरण के माध्यम से बहुत प्रभावशाली होता है। तो यहाँ पे ए वाला जो कथन दिया गया बिल्कुल सही दिया गया है और कारण जो आर है बिल्कुल ही गलत दिया गया है कि अधिगम जो है कंठस्थीकरण के माध्यम से बहुत प्रभावशाली होता है। जहाँ जहाँ भी कंठस्थीकरण की बात कर आएगी, याद करने की बात आएगी, वो सारे ऑप्शन क्या हो जाएंगे, गलत ही हो जाएंगे। अब इसके अनुसार ऑप्शन आपको दिए गए कौन सा सही है बताना है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा कि ए सही है लेकिन आर गलत है। और ये थर्टी क्वेश्चन जितने भी पूछे गए थे इस पेपर में कंप्लीट हो गए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।